में आज में जो सबजी बनाना दिखाऊँगी भिए अक्सर हम फेक देते हैं फिसे भिना फेक के एस्व फ много यह बड़ा Size का में वह शारिसल को हम बनाएंगे इसनों फेक देते हैं प्त्ता कोई लेते हैं numéro 9 इसको बनाना प्सकर में लिक्टर ना प्नाबल경ता है हम ने इसको प्ता को तोर के इसका स्रीफ डंटल ही राच देलते हैं कि देखिए इसका आंप जो नरम बला डंटल है इसका हम काट लिये हैं इसको पेत्था को हम अलग से बनाएंगे दंटल को काट कर तयार कर लिया है साथ को भी मैंने अलग रख लिया है, इसको हम अलग से बनाएंगे, ताज हम तंठल को बनाएंगे, हम साथ को रख देते हैं, इसका तंठल को हम आज बनाएंगे, तक कड़ाई लिया है, इसमें हम एक बड़े चमज तेल डाले है, और इसमें हम भड़ी मीट, अदरा, जीगा और एक इलाजी तड़का लगाएंगे, तेल में हम डाल दिये हैं, इसको हम फुरिजर के लिए भून लेते हैं, अद्रक का कच्छो स्वाच चला जाए, और हम इसमें डंठल को डाल देते हैं, मिर्च अपने हिसाब से डालेगा, तिखा कम जड़ा हो सकता है, अब इसमें हम हल्दी परड़ डाल दिये, इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चीनी डाल दिये, अब इसमें हम एक चीज डाले हैं, यह है सौर्सो पेस्ट, राई का पेस्ट हमने डाल दिये हैं, तो पानी भी थोड़ा सा डाल दिये हैं, इसको हम मिला लेते हैं, के हम दो से तीन मिनटी पकाएंगे नो फिलेम पर अब रब कन खुल के देख लेती हूं यह जल्दी पग बी जाता है अब इसका हम पानी जितना है इसको सुखा सुखा बना लेंगे इसको हम सुखा सुखा बना लिया है अब यह देखिए यह पक चुका है गंठल यह बनके तयार हो गया है अब इसे मैं सर्फ करती हूं यह बहुत ही बड़िया बनता है आप लोग इसे बना यह खाई और कैसा लगा हमें कमेंट करके जुरूर बताएं अच्छा लगे तो झाले विडियो स्मेश